Hey everyone, welcome back to the channel. So friend, आज का जो वीडियो है वो है जो कार का सन सन फिल्म प्रोटेक्शन है उसके ऊपर है। ऑलरेडी मैंने उसके ऊपर एक वीडियो बनाया था एक साल पहले, जिसमें कि मैंने कैसे अपने जो कार है उसमें मैंने सन फिल्म प्रोटेक्शन इंस्टॉल किया था, कौन सा ब्रांड इंस्टॉल किया था, कितना कॉस्ट आया था, वो सब के बारे में एक वीडियो है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, आप क्लिक करके देख सकते हो। तो उस वीडियो में बहुत सारे लोगों का बहुत सारे डाउट्स है और बहुत सारे लोगों का बहुत सारे क्वेश्चन है जिसको कि मेरे को आंसर देना है इस पर्टिकुलर वीडियो के माध्यम से। और मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है उसको भी मैं आप लोगों को साथ शेयर करना चाहता हूँ, ताकि आप भी अगर प्लान कर रहे हो कुछ उस तरह का सन फिल्म प्रोटेक्शन इंस्टॉल करने के लिए अपने कार में, तो आप को काफ़ी हेल्प रहेगा। ओके, तो चलो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक डिस्क्लेमर है कि ये जो पर्टिकुलर जो वीडियो है और जो पहले भी मैंने जो बनाया था जो इंस्टॉलेशन का, तो ये दोनों नॉन पेड प्रमोशन है। तो आपको जो रियल यूज़र एक्सपीरियंस है वही आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूँ कार में कि अभी एक साल के बाद जो फिल्म जो मैंने लगाया था वो दिखता कैसा है, राइट। तो आप देख सकते हो, ओके, कुछ इस तरीके से दिखता है। थोड़ा सा मतलब ग्रीनिश, मतलब जैसे कि थोड़ा मतलब हाई एंड ग्लास जो हाई एंड जो कार रहता है मर्सिडीज वगैरह, थोड़ा उसी तरह का थोड़ा सा लुक्स है। ओके, मतलब आप अगर ऐसे देखोगे तो ट्रांसपेरेंट है, अंदर कोई अगर बैठा है तो आपको क्लियरली विजिबल हो रहा है, राइट। अभी गाड़ी साइड में है और फिर भी ये क्लैरिटी जो है, जो मतलब जो आपका सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कुछ रूल होता है ना, वो इसको सेटिस्फाई करता है। हम उसके बारे में बाद में बात करेंगे, ओके, रूल के बारे में। और मैंने ये साइड पे भी फिल्म लगाया था, आप देख सकते हो विजिबिलिटी जो है, ओके। और यहाँ पे भी देखिए आप क्लियरली अंदर का जो कोई अगर पैसेंजर बैठा होगा तो आपको दिख जाएगा, ओके। और गाड़ी अगर मान लो सन सनलाइट पे है तो और अच्छा से दिखेगा। अभी तो ये पार्किंग में है। यहाँ पे भी मैंने सन फिल्म लगाया था साइड पे, तो ये साइड का जो तीनों आप विंडो देख रहे हो, तीनों जगह पे लगा था। वैसे ये पीछे का जो है आप देख सकते हो, पीछे भी आपको क्लैरिटी आ रहा है, अंदर अगर कोई बैठा है तो दिखेगा, राइट। और यहाँ पे भी आप देख लीजिए। तो वैसे मोटा मोटा बोला जाए तो जो क्लैरिटी है, जो मतलब अंदर का जो विजिबिलिटी है वो ठीक ठाक दिखाई दे रहा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। अभी एक साल हो चुका है तो मुझे कहीं पे कोई ट्रैफिक पुलिस या किसी ने रोका नहीं है और कहीं पे भी कुछ फ़ाइन वगैरह नहीं डाला है। चलो मैं आपको थोड़ा एक बार अंदर से भी दिखा देता हूँ, गाड़ी के अंदर से, ठीक है ना, ओके।
तो आप देख सकते हो अभी हम लोग गाड़ी के अंदर आ चुके हैं, राइट। और अंदर से जो आप विजिबिलिटी देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। ओके, यहाँ पे आप देख लो थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रैचेस आ गया है। मैं इसके बारे में बताऊंगा कि ये कैसे हुआ है। ओके, वो वीडियो में आगे आगे आपको पता चलेगा। अगर आपको ठीक से दिख रहा है ना तो ये एक जो फिल्म लगाया था वो यहाँ पे निकल आया है, राइट। मैं इसके बारे में आगे बताऊंगा वीडियो में। और साइड का जो व्यू है आप देख सकते हो, साइड में भी इस तरह से आपको देखने को मिलता है। तो चलिए अभी बात करते हैं मेरा जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो क्या है और आपका क्वेरी के को थोड़ा अच्छे से हम लोग डिस्कस करते हैं। तो वैसे आपको मैंने दिखा दिया है कि मतलब आफ्टर वन ईयर जो हमारा जो सन फिल्म जो मैंने लगाया था वो कैसा दिख रहा है, कौन सी कंडीशन पे है। तो अभी चलो मैं आपको जो कमेंट है कुछ मैंने शॉर्टलिस्ट कर रखा है, मैं उसका आंसर देता हूँ। उसके साथ साथ आपको मेरा जो एक्सपीरियंस है वो भी आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन था वो सैम, उनका नाम है सैंडी सैम लिखा है, वो लिख रहे हैं कि did you find the difference after film installation. तो ये सबका मतलब एक कॉमन क्वेश्चन है कि आपने तो लगा दिया बट ये उतना मतलब इफ़ेक्टिव है कि नहीं है। तो बेसिकली हम तीन फ्रेंड लगाए थे तीन डिफरेंट कार में, तो तीनों का मतलब मानना एक ही है कि स्लाइटली डिफरेंस आया है, जो मतलब जो यूवी प्रोटेक्शन या मतलब वो तो पता नहीं चलेगा वो हो रहा है काम कि नहीं, बट जो गाड़ी का जो एसी है वो थोड़ा बेटर परफॉर्म किया कुछ टाइम तक। और अचानक से जब आप गाड़ी चला रहे हो तो जो सामने का जो सनलाइट आता है आपका हाथ बहुत ज़्यादा गर्म होने लगता है, बर्निंग होता है, तो उससे थोड़ा सा मतलब हेल्प हुआ ये चीज़। ओके, तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो मेरी भी मतलब एक एक्सपेक्टेशन था, राइट, ये था राजेश जी ने पूछा है कि नाइट ड्राइविंग बिकम डिफ़िकल्ट। वो पूछा नहीं है, वो बता रहे हैं अपना personal experience, and I won't suggest anyone. और हमारे और एक जो व्यूअर हैं वो उनका नाम है कबरात, ओके, उन्होंने पूछ रहे हैं कि इससे ड्राइविंग के टाइम पे डैशबोर्ड का जो लाइट रिफ्लेक्शन नहीं होता है क्या। तो मैं भी वही सोच के इसको लगाया था कि मतलब जब रात को हम गाड़ी चलाते हैं ना तो सामने का जो लाइट है वो बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है, तो वो काफ़ी डिस्टर्बिंग है। तो मुझे लग रहा था कि ये फिल्म लगाने के बाद उससे मदद हो जाएगी, बट ऑनेस्टली मैं बताता हूँ मुझे कोई डिफरेंस पता नहीं चला। वैसे मतलब कोई डिफ़िकल्टी भी नहीं होती है गाड़ी चलाने में, विजिबिलिटी कम हुआ ऐसा कुछ नहीं है, और ये जो रिफ्लेक्शन है उससे भी कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं हुआ। तो मैं उसके बारे में यही बोल सकता हूँ कि मुझे कोई डिफरेंस पता नहीं चला। ओनली डिफरेंस जो है कि थोड़ा सा जो सनलाइट अंदर को कम आता है और ज़्यादा मतलब जो अंदर का जो एसी है बहुत अच्छे से वो परफॉर्म करता है, तो बस वही डिफरेंस है। हमारे और एक व्यूअर हैं जिनका नाम है नदीम, वो बोल रहे हैं कि जो RTO officer on the signal rate they don't check whether the visibility is seventy percent और not, they just check the film is install और not and they fine.
तो ये उनका पर्सनल एक्सपीरियंस है। मुझे अभी तक लकीली उस तरह का मौका मतलब उस तरह का सिचुएशन नहीं हुआ है, बट ये बात सही है। मेरे काफ़ी सारे व्यूअर हैं जो कमेंट कर कर चुके हैं, जैसे दिल्ली एनसीआर पे वो लोग कुछ देखते नहीं है, राइट। अकॉर्डिंग टू रूल्स आपका जो सामने का ग्लास है वो सेवेंटी परसेंट कुछ होना चाहिए, पीछे का कुछ फिफ्टी परसेंट, ऐसा कुछ रूल है, आप देख लेना। और वो लोकेशन टू लोकेशन वेरी करता है, और आपका मतलब जो लोकेलिटी पे आप रहते हो आरटीओ से आप बात करके वो अप्रूव्ड है कि नहीं वो देख के आप लगाइए, नहीं तो आपको अननेसेसरी ये फ़ाइन के झमेले में आना पड़ेगा, राइट। तो बेसिकली कोई भी जो फिल्म होता है वो ऐसे आरटीओ अप्रूव्ड होता है, यही होता है, ऐसा मेरे को मतलब पहले सुनने को मिला था, बट अभी मेरे को पता चल रहा है कि ओके ऐसा कुछ नहीं होता है। आपका जो आफ्टर मार्केट होता है वो सारा फिल्म जो है वो काइंड ऑफ ए इलीगल है, ऐसा बोल रहे हैं व्यूअर्स। तो लकीली अभी तक मुझे कोई ऐसा सिचुएशन हुआ नहीं है, बट आगे का पता नहीं क्या होगा। बट बी केयरफुल अगर आप फिल्म लगाने की सोच रहे हैं तो आपको कभी अगर प्रॉब्लम आ सकती है, राइट। और दूसरे हमारे और एक ऑडियंस है जिनका मतलब जो नाम है C S A car service बोल के अलीगढ़ लिखा है, तो वो बोल रहे हैं कि ये जो GARWARE जो हमने लगाया था इसमें, राइट, आपने वो वीडियो देखा होगा, जो ब्रांड था GARWARE ब्रांड था, और मैंने उतना ज़्यादा कुछ आर एन डी नहीं किया था कि क्या लगाऊं क्या नहीं। मेरे फ्रेंड लोग लगा रहे थे, वो एक वेंडर को बुलाए थे अपने सोसाइटी पे, तो मैंने भी सोचा कि चलो लगा लेते हैं। बट वो बोल रहे हैं कि ये जो पर्टिकुलर ब्रांड है ये जो बनाता है ये आर्किटेक्चरल यूज के लिए यूज होता है ये ब्रांड, ओके। और जो कार के लिए आता है वो वी एल टी ग्रेड होना चाहिए, और वी एल टी ग्रेड जो होता है वो शायद जो थ्री एम या कुछ अच्छा ब्रांड है वो लोग शायद देते होंगे, आप देख लेना। तो आप भी अगर सन फिल्म लगाना चाहते हो तो प्रॉपरली थोड़ा अपना रिसर्च कीजिए और देखिए कि ये GARWARE जो वी एल टी ग्रेड है कि नहीं, और उसके बाद आप मतलब ये पर्टिकुलर ब्रांड को कंसिडर कर सकते हो। हमारे और एक व्यूअर हैं जिनका नाम है वेंकटेश, उन्होंने और थोड़ा मतलब डिटेल में बताया कि जो उनके साथ जो एक्सपीरियंस हुआ है वो न्यू दिल्ली के रहने वाले हैं, तो वहाँ पे 2000 स्ट्रेट फ़ाइन लग जाता है अगर आप का कार में अगर कोई आफ्टर मार्केट एक्स्ट्रा कुछ आपने सन फिल्म लगाया है तो कुछ उनको डाउट होता है विजिबिलिटी को लेके, तो वो आपको रोकेंगे, जो ट्रैफिक पुलिस हो सकते हैं या और वो चेक कर सकते हैं, ऐसे स्क्रैच करेंगे और देखेंगे कि आपने कुछ एक्स्ट्रा फिल्म लगाया है क्या, और आपने लगाया तो उनके पास कोई तो डिवाइस होता नहीं है कि वो एक्चुअली सेवेंटी परसेंट विजिबिलिटी है या फिफ्टी परसेंट है, तो वो कैसे उसको जज करेंगे। तो वो अपने मर्ज़ी के मालिक हैं, वो चाहे तो आपको छोड़ सकते हैं, वो चाहे तो आपको फ़ाइन डाल सकते हैं। वैसे एक मतलब एक टिप्स है, अगर मान लीजिए आप गाड़ी चला रहे हो सिटी के अंदर, राइट, और आपने गलती से कोई मतलब थोड़ा सा आ, मतलब जो सन फिल्म लगाया है उसमें विजिबिलिटी उतना ज़्यादा नहीं है। तो एक काम कीजिए, आपका ये जो सनरूफ होता है ना उसको आप ओपन कर दीजिए, तो गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा केबिन पे ज़्यादा लाइट हो जाएगा तो बाहर से क्लियर विजिबिलिटी गाड़ी के अंदर आता है। तो आप सिटी में अगर ड्राइव कर रहे हो तो आप अपना सनरूफ ओपन करके रखिए, तो आपको विजिबिलिटी के लिए कोई डाउट क्रिएट नहीं होगा और आपको कोई ट्रैफिक वगैरह कोई मतलब कोई आपको रोकेगा भी नहीं। ओके, मेन उनका क्या मतलब पर्पस है कि आपका गाड़ी का विजिबिलिटी क्लियर होना चाहिए, अंदर कौन बैठा है वो प्रॉपरली दिखना चाहिए। अगर नहीं दिखता है तो उनको डाउट क्रिएट होता है और तब जाके वो रोकते हैं, राइट। और रोकेंगे तो आपको फ़ाइन देना ही पड़ेगा क्योंकि उनके पास कोई मेजरिंग डिवाइस है नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वो है हमारे प्रकाश जी, जिन्होंने मतलब लिखा है कि ये आरटीओ अप्रूव भी नहीं है, मतलब ये जो हमने लगाया था GARWARE जो ब्रांड लगाया था ये आरटीओ अप्रूव नहीं है। उन्होंने कस्टमर केयर को बोल रहे हैं, उन्होंने फ़ोन किया था और उनको पूछा था कि मतलब ये जो आप प्रोवाइड कर रहे हो जो GARWARE का कस्टमर केयर है, वो पूछ रहे थे कि आप ये आ, कार के लिए अप्रूव्ड है कि नहीं। तो वो बोल रहे थे, उनको जो सुनने को मिला कि ये आर्किटेक्चरल पर्पस के लिए होता है, तो नॉट फॉर कार. तो ये एक बात क्लियर हो गई। फिर भी आप तसल्ली के लिए उनका कस्टमर केयर नंबर पे डायल करके आप पूछ सकते हैं। प्राइस चीप है इसीलिए शायद मैंने भी लगाया था। चीप तो नहीं बोल सकता, इससे भी और भी कम प्राइस में मतलब मार्केट में मिल जाता है। जब हम यहाँ पे बेंगलोर में जो जेसी रोड है वहाँ पे जाके जब कोई भी शॉप पे जाते हैं तो वो इसी ब्रांड को रिकमेंड करते हैं और इसी ब्रांड को वो फिफ्टीन थाउजेंड एटीन थाउजेंड चार्ज करते हैं। लकीली जो हमारे घर को आया था वो हमको सिक्स सेवन थाउजेंड चार्ज किया। बट प्राइस के बारे में मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहता हूँ क्योंकि बहुत सारे व्यूअर बोल रहे थे कि आपने बहुत ज़्यादा प्राइस दे दिया, उनको और भी कम प्राइस, ये जो GARWARE ब्रांड उसको दो तीन हज़ार में भी मिल जाता है। तो आप अपना लोकेलिटी पे चेक कर लीजिए। मैं सजेस्ट करूँगा कि मान लीजिए आपको और पाँच दस हज़ार एक्स्ट्रा देते हैं और कोई मतलब जो अच्छा brand like three M known brand right, उस पर अगर जाते हैं तो मैं बोलूँगा वो बेटर रहेगा, राइट। अभी मैं एक साल यूज़ कर चुका हूँ और अभी मुझे फील हो रहा है कि जो पहले लगाने के बाद इमीडिएटली जितना एसी के ऊपर जो इम्पैक्ट आया था अभी उतना नहीं है। और और एक हमारे ऑडियंस है जिनका नाम है हंक, उनका हंक जे फाइव थ्री वन फोर उनका मेल आईडी कुछ है, अकाउंट है। वो एक इम्पोर्टेंट चीज़ बताएं जो मुझे मतलब पढ़ने के बाद मुझे लगा कि ओके शायद मैंने भी गलती कर दी। वो बोल रहे हैं कि मतलब people don't understand the reason why to put the film, why not to put the film in something different, right. Glass जो हमारा होता है व्हीकल का जो ग्लास होता है, जब कुछ मान लो एक्सीडेंट वगैरह होता है, ये स्कैटर्ड वगैरह स्कैटर्ड होता है, राइट। तो वो इम्पैक्ट बॉडी इम्पैक्ट ज़्यादा नहीं होता है, तो उसी हिसाब से ये ग्लास डिज़ाइन होता है। अगर आप लोग ये फिल्म लगा देते हो तो कुछ एक्सीडेंट होता है तो वो स्कैटर्ड हो नहीं पाता है जो ग्लास पार्टिकल है, और वो ऐसे चिपक जाता है और वो हो सकता है बॉडी पे ज़्यादा इम्पेक्ट करे। और और एक चीज़ मेरे को लगता है कि मतलब कभी एक्सीडेंट होता है तो इवाकुएशन के लिए अगर अंदर से आपको गाड़ी से कोई बाहर निकालना चाहता है थ्रू ग्लास डोर, राइट, वो पॉलीथीन जो हमने लगाया है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो सेफ्टी को लेके थोड़ा सा यहाँ पे मेरे को दिक्कत दिख रही है। तो आप भी ये पॉइंट को कंसिडर कीजिए। अगर आपको भी मतलब सन फिल्म लगाना है, ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप इस पॉइंट को भी, सेफ्टी को भी एक बार थोड़ा ध्यान पे रख के आप डिसाइड लीजिए कीजिए। और एक हमारे ऑडियंस हैं जिनका नाम है डॉक्टर श्रीकांत, राइट, वो बोल रहे हैं कि वो छः साल पहले पंद्रह हज़ार दे के थ्री एम का फिल्म लगाए थे और उनका जो एक्सपीरियंस है बहुत अच्छा है। आज की डेट पे भी उनको मतलब काफ़ी अच्छे से वो इफ़ेक्टिवली एसी वगैरह काम करता है। तो मुझे भी लगा कि मुझे भी कोई एक अच्छा सा ब्रांड जो कि नोन ब्रांड है उस पर जाना चाहिए था। तो आप देखिए आपका प्राइस डिफरेंस क्या है, बजट क्या है, और उसी के हिसाब से आप डिसाइड कीजिए। तो ओवरऑल अगर हम समराइज़ करें तो हमारा जो मतलब फिल्म लगाने के बाद एक दो छोटा मोटा बेनिफिट होता है आपका, बट उससे ज़्यादा डिसएडवांटेजेस भी है। बेनिफिट तो आपको मैंने बोल दिया है कि मतलब जो सन फिल्म से आपका जो गाड़ी का जो इंटीरियर है वो इतना फेड इजीली नहीं होता है, थोड़ा सा प्रोटेक्शन मिलता है। गाड़ी का केबिन में इमीडिएटली वो जो सन से जो जितना जल्दी हीट क्रिएट होता है वो भी थोड़ा सा प्रोटेक्शन होता है, एसी वगैरह अच्छे से काम करता है। बट लीगल इशूज है इसके साथ, जैसे कि कोई मेजरिंग डिवाइस नहीं है कि आपका ट्रांसपेरेंसी कितना है, और कोई कोई बोल रहे हैं कि विजिबिलिटी पे भी इम्पैक्ट होता है जब आप गाड़ी चलाते हो रात को तो विजिबिलिटी पे भी इम्पैक्ट होता है। और सेफ्टी कंसर्न तो मैंने आपको बता चुका हूँ कि मतलब कभी एक्सीडेंट हो गया तो ग्लास डोर जो इवाकुएशन में उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। और और भी कुछ है जैसे कि ये ये चीज़ काफ़ी एक्सपेंसिव है। और कोई मतलब अगर आप गूगलिंग करोगे तो वारंटी और इंश्योरेंस, कोई कोई वारंटी इंश्योरेंस जो होता है, इंश्योरेंस कंपनी भी आपको क्लेम जब करोगे तो इसकी वजह से वो क्लेम को रिजेक्ट करने की चांस है। ये मेरे को लगा एक बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात है। तो अभी मैं इसको सोच रहा हूँ कि मतलब इसको रखूँ या निकालूँ, तो अभी मैं सोच रहा हूँ वो चीज़। तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था, ये जैसे आपको यहाँ पे स्क्रैचेस आ गया है, राइट, ये जो अंदर में जो हमने फिल्म लगाया था। और एक चीज़, बहुत सारे लोगों को डाउट था पहले वाले वीडियो में कि फिल्म आपने बाहर लगाया है। नहीं भाई, फिल्म जो होता है वो अंदर को ही लगाया है, वो बाहर बस बाहर को उसको कटिंग वगैरह वो सब कुछ पानी वगैरह कुछ डाल रहा था, बट लगाने का ये अंदर से ही लगता है। और ये आप यहाँ पे स्क्रैच आ गया, कैसे आ गया? ये जो आप देख रहे हो मेरा जो यहाँ पे मोबाइल होल्डर है, ये निकल नहीं रहा था, ये बहुत इतना स्टिकी था, निकल नहीं रहा था, तो ये इधर लगा हुआ था। जब इसको मैं निकालने की कोशिश कर रहा था तो ऐसे की से ऐसे निकाला तो बस की का मतलब जो शार्प एज था उससे ये कट हो गया। तो अभी जब भी मैं अपना गाड़ी चलाता हूँ और ये सामने एक स्क्रैच देखता हूँ तो थोड़ा माइंड डिस्टर्ब होता है। और इतना सब कुछ पढ़ने के बाद मतलब सेफ्टी रीजन, इंश्योरेंस का प्रॉब्लम हो सकता है, फाइन लग सकता है, बहुत कुछ है। तो इतना सब कुछ सोचने के बाद मैं अभी सोच रहा हूँ कि ये जो फिल्म है मैं इसको शायद निकाल दूँ अभी एक दो महीने के अंदर। तो अगर आप भी ऐसा कुछ सन फिल्म लगाना चाहते हो तो थोड़ा सा प्रोस और कॉन्स दोनों को समझ लीजिए और उसके बाद डिसाइड कीजिए, क्योंकि ये काफ़ी कॉस्टली होता है। स्टार्टिंग प्राइस फाइव सिक्स थाउजेंड से होता है, fifteen thousand, twenty thousand, so it's not a small amount. तो सच सम, सोच समझ के इसको मतलब आप लगावा लगवाइए। तो मैंने ये जो वीडियो बनाया, अपना जो एक्सपीरियंस शेयर किया, हो सकता है आप लोगों को कुछ हेल्प करे और आपको डिसाइड करने में मतलब मदद करे कि आपको ये पर्टिकुलर फिल्म लगाना है कि नहीं लगाना है, अगर लगाना है तो कौन सा ब्रांड लगाना है, तो ये सब में आपको हेल्प करेगा। ये जो चैनल है इसमें मैं अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस हमेशा शेयर करता रहता हूँ, कुछ नया परचेज करता हूँ या कुछ मैं वो बुरा हो सकता है, कुछ अच्छा हो सकता है, तो इस तरह का कंटेंट इस चैनल में देखने को मिलता है। अगर आपको आगे भी इस तरह का कंटेंट देखना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए अपने फ्रेंड लोगों के साथ, ताकि वो भी प्रॉपरली जज कर सकते हैं कि उनको भी ऐसा ऐसा कुछ करवाना है तो वो करे या ना करे। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना। आपको फिर मिलते हैं एक नया वीडियो नया एक्सपीरियंस के साथ। तब तक बाय, टेक केयर।